सबी साथ हो के मेरा नमस्कार मैं देवी सिंग मैथ टूटोरियल से यूट्यूब चैनल से फ्रेंड्स आज पर आपके लिए ले करके आया हूँ आठ फरवरी सन दोजार बाइस डेली करंट एफियर्स इन हिंदी आपको पताए फ्रेंड्स हमारी यूट्यूब चैनल के मैध्यम से डेली करंट एफियर्स आपके लिए प्रकासित किये जाते हैं यहां पर बनी है सांती शरी दोली पोड़ी सी आपका आंस्वर हो जाएगा सांती शरी दोली पोड़ी जवालाल नहरू विश्विद्याले जी ए नियू की पहली महिला कुलपती बनी है सांतिसरी दुलीपोडी एम जगदीश कुमार का सतान लेंगी पिछली टॉप पांच चर्चित महिलाओं के नाम हम आपको बता देते हैं भारत की नई लेखा महार नियंतरक कौन बनी है सोनाली सिंग बनी है पिर्धानमंत्रे सुरक्षाच चूक मामले की जात सम्मीती के अध्यक्स कौन बनी है इंदू मलोत्रा फॉर्चियून इंडिया की ओर से जारी भारत की पचास सबसे सकती साली महिलाओं के सूची में कौन पहले स्थान पर रही है निर्मिला सीता रमन पहले स्थान पर रही है वर्ल्ड एथलेटिक्स ने वोमेन आफ दे इयर अवार्ड दोजार एकीस से किसे सम्मानित किया है अंजू बोवी जोर्ज को सम्मानित किया है देश के चौथे सर्श्रेश्ट नायगरिक सम्मान पदम स्री पुरुषकार से सम्मानित होने वाली पहली भारतिये महिला फुटबालर कौन बनी है ओई नम बेम बेम देवी बनी है नेक्स्ट क्वेश्टन आपका केंदर सरकार ने से पुरी मद्य प्रदेश का नाम बदल कर नया नाम क्या कर दिया है कुंडे स्वर धाम कर दिया गया है सी आपका आंस्वर हो जाएगा केंदर सरकार ने इसे पूरी मद्य प्रदेश का नाम बदल कर नया नाम कुंडेश्वर कर दिया है मद्य प्रदेश के मुख्य मंतरी सिवराज सिंग चौहान ने केंदर सरकार से मद्य प्रदेश में तीन सतानों का नाम बदलने का प्रिस्ताव रखा है नाम बदलने की मंजूरी ग्रह मंत्राईले द्वारा दी गई थी मद्यप्रदेश राज्य में अन्य बदले गई नाम होसिंगाबाद नंगर का नाम नर्मदा पुरम कर दिया है सिप्पुरी का नाम बदल कर खुंडेश वर्धम कर दिया है बाबई का नाम बदल कर माखन नंगर कर दिया गया है मद्धे प्रदेश के बारे में फ्रेंडस हम आपको कुछ जान करी देना चाहते हैं मद्धे प्रदेश राज्य की स्थापना एक नॉम्बर सन उनिस सो चपन को होई ते मद्धे प्रदेश के राजदानी भोपाल है मद्धे प्रदेश के मुख्य मंतरी सिवरा शिंच चुहान है जो कि बीजी पार्टी से अपना संबन रखते हैं मद्य प्रदेश के गवर्नर मंगु भाई छगन भाई पतेल हैं मद्य प्रदेश के मुखे नयदीस आर भी मली मठ हैं मद्य प्रदेश की लोग सवा सीट 29 हैं राज्य सवा सीट 11 हैं विदान सवा सीट 230 हैं मद्य प्रदेश के पांच पड़ोसी राज्य हैं महराष्ट 37 गड पेश राश्टे उद्यान, संजे राश्टे उद्यान, मंडला प्लांट सोसे लिए है, सभी नैसनल पार्क, मद्ध प्रदेश में सेते थे, करकरेखा भारत के मद्ध प्रदेश राज्जे से होकर गुजरते हैं, और करकरेखा भारत के आठ राज्जे से होकर निकलते हैं, य ताइल आईसोसाई नाइट का रिसाव वा था जिसका सूत्र है सी टू एच थ्री इन ओ साची का सतूप कहां सेतेत है ये भी मद्दे परदीश रायज्य में सेतेत है मद्दे परदीश के फिरसिद मंद्रों के बारे में हमाब को जानकरी देते है योगनी मंद्र खुजराहो, बाहकालिस और मंद्र उज्जेन और खुजराहो के मंद्र सभी मद्दे परदीश में सेतेते है मद्दे परदीश के एरपोर्ट राजा भोज अंतर राष्ट एरपोर्ट भोपाल में है दिव एहले भाई एरपोर्ट इन दोर में से तेता है नेक्स्ट क्वेस्ट ने आपका महिलाओं के लिए सुने सही सुनुता कांतराश्ट दवस 2022 का मनाया गया है तो छेफरवरी को ये मनाया गया है भी आपका आउस्वर हो जाएगा महिला जनलाऑ विकर्थे के लिए सुने है सही सुनुता कांतराश्ट दवस हर साल सेज़् राश्ट दवारा छेफरवरी को मनाया जाता है यह पहली बार वरस 2030 में मनाया गया था उन देश नेस इसका मुक्र उन देश ہے महिला जननांग विकर्ति को पिर्था को जड़ को समाप करना और लोगों में महिलाओं के पिर्थी सम्मान और सनहे पैदा करना है 2022 की थीम है नो टाइम फूर गिलोवाल इनेक्सन यूनाइट फॉंड एंड एक्ट टू एंड फीमेल जेंटल मोटली सन है पिछले टॉप पांस दिवसों के बारे हम आपको जान करी देते हैं अंतर राष्टे मानव बंदोत दिवस चार फरवरी को मनाया जाता है विस्व केंसर दिवस चार फरवरी को मनाया जाता है जिसकी थीम है कलोज दी केर गैप विस्व कोष्ट दिवस 2022 तीस जनवरी को मनाया जाता है जिसकी थीम है United for Dignity डेटा गूप नियता दिवस 2022 तीस जनवरी को मनाया गया Privacy Matters इसकी थीम रही है अंतराष्टे सीमा सुल्क दिवस सब जनवरी को मनाया जाता है एक डेटा संस्किर्टी को अपनाने और एक डेटा परिष्टेते की तंतर खंडर्मान करके सीमा सुल्क डिजिटाल परिवरतन को बढ़ाना है चलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेशन की तरफ COVID-19 DNA वैक्सीन लगाने वाला विस्वू का पहला देश कौन बना है तो ये बना है भारत भी आपका आंस्वर हो जाएगा भारत COVID-19 के खिलाब DNA वैक्सीन लगाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है DNA अधारे जायकोवडी भारत की पहली नीडल फ्री और दूसरी स्वेदी सी COVID-19 वैक्सीन है यह दुनिया की पहली DNA वैक्सीन है इसके जरिए जेनेटीकली इंजिनियार्ड फुला सिंडस को सरीर में इंजेक्ट किया जाता है इस सरीर में COVID-19 सिपाइक प्रूटीन का उत्पादन होने लगता है और घातक वाइरस से बचावाले एंटिबाडी पैदा हो जाती है पिछले टॉप पांच विस्व का पहले से जोड़े प्रसनों का रिवीजन मैं आपको करा देता हूं फ्रेंड्स विस्व की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली फ्लाइंग वोट दे जैट जीरो एमी सन को कहा लॉंच किया जाएगा दुबाई में लॉंच किया जाएगा दुनिया की पहली बिटकोइन स्टी किस देश में स्ताबित की जाएगी अमेरिका ने की है किस देश ने पहली वारियात आयात के लिए अपना इन्फिनिटिव बर्ज खोला है दुबाई से अरब अमिरात ने खोला है अंतरिक से सूट होने वाली विस्व की पहली फिल्म कौन सी है दी चैलिंज है नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका फुटबाल स्वर हो जाएगा सेनेगल की फुटवाल टीम ने फाइनल मिसर को पेनल्टी पर चार दो से हरा कर अफरीका कप आफ नेसंस दोजार इकीस का खिताव जीत लिया है संसक्रंट तेतीस हो रहा है आईजन सथल केमरून अफरीका में है आई सी सेपरिट आफ करकेट आवार नामांकित किया गया नीरत चौपडा का नामांकित किया गया है जिसने भाला फेक में गोल्ड मेडल जीता था बैडमिंटन टूर्नमेंट ओरीस आउपन दोजर बाईस पूर सेकल का खिताव किसने जीता है किरंट जॉर्ज ने जीता है टैनिस टूर्नमेंट आस्टेलियन open 2022 में पूर सेकल का खिताब किस ने जीता है राफिल नडाल ने जीता है महिला हाकी इसी एकब 2022 का खिताब किस ने जीता है तो ये जीता है जा पान ने नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका विकलंग व्यक्तियों के लिए भारत का पहला AI आधारित जौपलेट फॉर्म स्वेराजबिलिटी को के से संस्थाने लौंच किया है तो इसको लौंच किया भारती है प्रयोद्योगे की संस्थान IIT हैदरवाद ने लौंच किया है भी आपक इंचालित एक जौब पॉर्टल है उद्देश से जौब पॉलेट फॉर्म स्वेराजबिलिटी का उद्देश विकलंग लोगों को प्रासंग कोसल हासल करने और नोकरी खोजने में मदद करना है नाग्रेकों को बैतर सिवाएं परदान करने के लिए किस राजगी सरकार न एपी सेवा टू पॉअट जिरो पॉर्टल ू पॉइंट जिरो लोंच किया है अंदरपर्देश ने से लौच किया है लोगों के लिए संसद और उनके संसदों के कारवाई की जानकारी हैसल करने के लिए डिजिटल संसद नामक एप किस ने लॉंच किया है लोग सबस्ची वाले ने लॉंच किया है सूध गती विदियों के बारे में जानकारी प्रसारित करने के लिए नाई पर रिसर्च राजव परेटन को बढ़ावाद देने के लिए अपना कांगडा एफ को किस राज़गी सरकार ने लौंच किया है माचल प्रदेश ने लौंच किया है कोईला दर्फन पोर्टल को किस ने लौंच किया है तो यह अनिल कुमार ने इसको लौंच किया है नेक्स्ट क्वेश्च अडानी एसिया के समसे अमीर वैक्ती बन गए है उन्होंने रिलाइंस इंडिस्ट्री के चेर्वें मुकेस Ambani को पीछे छोड़ दिया इतना ही नहीं इसी के साथ गौतमाडानी दुनिया के 10 सबसे अमीर वैक्ती भी बन गए है गौतम अडानी अडानी गृर्प नेट वर्थ 90.1 बिलियन डॉलर के साथ फ़स्ट नमबर पर है मुके सम्भानी रिलाइंस गृर्प से नेट वर्थ 89.4 बिलियन डॉलर के साथ सेकंड नमबर पर है माहुआ टेंग टेंसेंट नेट वर्थ 46.9 बिलियन डॉलर के साथ थर्ड नमबर पर है एलन मास्क टेसला 249.6 बिलियन डॉलर के साथ फ़स्ट नमबर पर बने हुए है वर्ल्ड में सबसे अमीर वेकती हैं वर्नार्ड अर्नार्ड एक सो चौरनवे पॉइंट 6.6 बिलियन डॉलर के साथ सेकंड नमबर पर है जेफ बेजोस अमेजन कंपनी के माले 183.5 बिलियन डॉलर के साथ थर्ड नमबर पर बने हुए रिपोर्ट जारी करता फोबर्स की रियल टाइम बिलियन डियर इंडेक्स मुखाइले न्यू यूर्क सहीं अक्तराइज अमेरिका ने ये जारी किया है नेक्स्ट क्वेस्टन अपका एस याई विकास बेंक दौरा जारी की गई रिपोर्ट का नुसार इसने 2021 में भारत को रिकार्ड कितना रिन परदान किया है 4.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर करण परदान किया है भी आपका अंसर हो जाएगा एस याई विकास बेंक दौरा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार इसने 2021 में भारत को सावरिन अधार में रिकार्ड 4.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर करण परदान किया है स्थाप ना उननीस दिसंबर 1966 कोई ते एस याई विकास बेंक का मुकाले मंडलू योंग फिलिपींस में है अध्यक्स मासात सुगू असाकावा है एस याई विकास में के सदिस्यदेश 68 है नेक्स्ट कोईस्ट ने आपका बिलूम सबरी इंडिया द्वारा प्रकासित नामक पुस्तक के लेखक कौन है तो इस पुस्तक के लेखक है जे साई दीपक ए आपका आंस्वर हो जाएगा जे साई दीपक नामक पुस्तक के लेखक इसे बिलूम सबरी इंडिया ने परकासित किया है यूर बेस्ट डे इस टूडे पुस्टा को लिखानु पम्खेर ने आई एम नो मिसा पुस्टा को सोनु सूदा और मीना आयर ने लिखा है ओहो मिजूरम पुस्टा को पी-एस स्रीधरन पलाई ने लिखा है ओवर ड्राप्ट सेविंग दि इंडियन सेवर पुस्टा को औरजित पटेल ने लिखा है इन एरा ओफ डार्कनेस पुस्टा को ससू थरीड ने लिखा है नेक्स्ट क्वेस्टन आपका फोट वियर कंपनी बाटा इंडिया की नई ब्रांड अमेस्टर कौन बनी है दिसा पटानी इसकी नई ब्रांड अमेस्टर बनी है सीया आपका आंस्वर हो जाएगा बाली उड़ा विनेत्री दिसा पटानी फोट वियर कंपनी बाटा इंडिया की नई ब्रांड अमेस्टर बनी है जवाला नहरू इसमेद द्याले की पहली महिला कुलपती सांत तीसरी दोली पोड़ी बनी है फ्रेंड्स आपको एक फास्ट डिविजन की तोर पर मैं आपको बता देता हूँ आज के करंट है फियर्स को केंदर सरकार ने से पुरी मद्ध प्रदेश का नम बदल कर क्या कर दिया है कुंडिस वर कर दिया है महिलाओं के लिए सुन्दे सहिस्न रिता कंतर राष्ट देवस दोजर बाईस कम बनाया गया च्छेफर वरी को कविड नाइटीन डियन ने वैक्सीन लगाने वाला विश्व का कौन सा देश बना है भारत बन चुका है एक हजार चब्वीस में परसेंद सौमनात मंदर पर हमलार लूट पाट किस ने की थी पेड़ों की परसित पर जाती सुंदरी किस वन में पाई जाती है में ग्रॉव वन में पाई जाती है भारत का को कि लाके से कहा जाता है स्रोजनी नाइडू को कहा जाता है विवे कानंद रॉक मेमोरियाल कहां सित्यत करने कुमारी में सित्यत है मानव सरीर का कौन सा हिस सा आश्ट योपो रोसीस नमक भीमारी से परवायत होता हड़ियां मानव सरीर में सबसे बड़ी कौन सी है फीमार जो की जान की हड़ी है उतर परदेश की सीमा कितने राज्जियों के इंदर शासत परदेशों के साथ लगती है नौ के साथ कान के परदे की जांच के लिए किस वकरण का उप्योग किया जाता है आटोस्कोप को अप्योग किया जाता है अलवर्ट आइंस्टीन को किस वार्स भौते की का नोवल पर सकार दिया गया था 1921 में दिया गया था भारत की समंदरी तर्ट रेखा की कुल लंबाई कितनी है 7516 किलो मीटर भारत की समंदरी रेखा तर्की लंबाई है नेक्स्ट कुईशन है आपका 1000 वंडे मैच खेलने वाली विश्व की पहली टीम डिमिन में से कौन सी बन गई है तो भारत बन चुकी है भारते टीम 1000 वंडेखा खेलने वाली पहली टीम भारत ने अपना पहला वंडे साल 1974 में इंगलेंड के खिला था इस मामले में भारत के बाद आस्टेलिया नौसवाटामन और पाकिस्तान नोसोछच्छी का नर्म आता है वन डे में सबसे ज्यादा विकेट लेने के मामले में भारती है, गेंदवाज दूसरे नंबर पर है नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका भारत रतंसे सम्मान इतने में वेसे किस प्रसिद गाईक का बानवे वर्ष के अमर में निदन हो गया है तो यहां पर निदन हो चुका है लता मंगीस करका डी आपका आंस्वर हो जाएगा पिरसिद गाई का लता मंगेस कर का अच्छे फर्वरी दोजर बाइस को मुंबई में निदन हो गया वो बान में साल की थी लता मंगेस कर का जर्म 28 स्टमबर 1929 को मद्दे परदेश के इन दौर में हुआ था लता मंगेस करने साल 1940 में महज 13 साल के अमर में अपने केरियर की सिरुवात की थी उन्होंने कैई भारतिय भासाओं में अब तक 30,000 से ज़्यादा गाने गाए हैं नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका किस देश के राष्टपती पेड्रो कस्टिलो द्वारा कैबनेट के फिर से पुनर गटन की घोस्टन किये जाने के एक दिन बाद देश के नई प्रधानमंतरी हेक्टार वेलर ने अस्तीपा दे दिया है पेरू के राष्टपती पेड्रो कैश्टिलो द्वारा कैबनेट के फिर से पुनर गटन की घोस्टन किये जाने के एक दिन बाद देश के नई प्रधानमंतरी हेक्टार वेलर ने अस्तीपा दे दिया है कैस्टिलो की सरकार में छे महीनों में तीसरे प्रधरमंत्री हेक्टार वेलर ने कहा कि वह अखवारों के निसाने पर है वो पिछले 42 वर्सों में पेरू के सबसे कम समय तक पद पर रहने वाले प्रधरमंत्री है नेक्स्ट क्वेशन है आपका इंडीगो एयरलाइन का नया प्रधरमंत्री निसाग डिमिन में से किसे न्युक्त किया गया है तो यहाँ पर न्युक्त किया है राहुल भाटिया को तो एपका आंस्वर हो जाएगा भारती है एयरलाइन इंडीगो ने अपने सैसल जथापक और परमोटर राहुल भाटिया को ततकाल प्रभाव से कमपणी के प्रवंद्र निसाग के रूप में डिक्त किया है वो इंडीगो के पहले एमडी है क्योंकि इस से पहले कमपणी का कोई प्रवंद्र निसाग नहीं था रोनो जाए दत्ता इंडीगो के सीईओ है next question है आपका किस टीम ने इंगलेंड को अहराकर undur 19 वर्ल्ड का पांचवी वार जीत लिया है भारत ने पांचवी वार जीत लिया है सी आपका अस्वर हो जाएगा सर विवियन रिचार्ड में भारत और इंगलेंड के बीच पांच फरवनी 2022 को खेले गए अंडर 19 किरकेट विस्पक फाइनल में मैच में भारते टीम ने इंगलेंड को पस्त करते हुए पांच भी वार खिताब अपने नाम किया है भारत ने अब तक इसे साल 2000, 2008, 2012, 2018 और 2022 में इसे जीता है आस्टेलिया ने अब तक तीन बार ये किताब जीता है साल 1988, 2002, 2010 में इसे जीता है वो दूसरे स्थान पर है बेक्स्ट क्वेस्टन आपका हाली में किस राज़ सरकार ने एक देश एक रासन कार्ड योजना को लागू कर दिया है तो ये कर दिया च्छतिस गड़ राज़ सरकार ने सी आपका अंस्वर हो जाएगा 36 सरकार ने एक दे से एक रासर कार्ड योजना को लागू कर दिया है इस सिर्लंका सरकार ने कितने मिलियन अमेरीकी डॉलर के रिंड समझोते पर हस्ताकसर किये है तो ये हस्ताकसर किये है पांसो मिलियन अमेरीकी डॉलर पर ये आपका आंस्वर हो जाएगा भारत के दिर्यात आयात बैंक और स्रिलंका सरकार ने पांसो मिलियन अमेरीकी डॉलर के रिंड समझोते पर हस्ताकसर किये है इसरेंस अब जोते का मुख्यों देश स्रिलंका में सबसे खरावा आर्थिक संक्रट के भी स्रिलंका को अपनी मौजूद इधर की कभी सिलिवर्टने में साहता करना है नेक्स्ट क्वेशन आपका अंतर राइस टेम बान बंदोत उद्वास डिमन में से किस दिन बनाया जाता है तो ये द्वस बनाया जाता है चार फर्वरी को अड़ी आपका अंस्वर हो जाएगा साज़स करते के अधर्विक सही सुनता और सह अस्तित्व को बढ़ावा देने के लिए प्रति वर्ष चार फर्वरी को अंतर राष्ट अमान बंदोत दिवस का आई उजिद किया जाता है यह दिवस पहली वार साल दोजार एकीस में से उगतर राष्ट दोरा आई उजिद किया गया था नेक्स्ट क्वेशन है आपका सी पी ए सी चीन के जिजियांग छेतर और किस देश के गवादर बंदरगाह को जोडने वाला एक आर्थ गली आरा है तो यह है आपका पाकिस्तान सी आपका अंस्वर हो जाएगा चीन पाकिस्तान आर्थ गलियारा चीन के उतर पश्मी जिजियांग उईगार स्वायत छितर और पाकिस्तान के पश्मी प्रांद बलुचिस्तान में गवादर बंदरगा को जोडने वाली बनियादी ढाचा परियोजनाओ का तीन हजार किलो मीटर लंबा मार्ग है पाकिस्तान ने हाल ही में चीन के साथ साथ अरव अमेरिकी डॉलर के चीन पाकिस्तान आर्थ गलियारे के दूसरे चरण को शुरू करने के लिए एक नए समझोते पर हस्ताक्षर किये है नेक्स्ट कुश्चन आपका प्रतिय एक वार्स वेश्व अंतरधार्वेक सद्भाव स सब्ता हरवरी के पहले सब्ता के दौरान मनाया जाने वाला एक वार्स एक कायर्यक्रम है तो फ्रेंट्स इसी के साथ हमारा आज का वीडियो फ्रेंस हो जाता है वीडियो आपको अच्छा लगा होता आप इसे लाइक करें सेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइक देन दवाद